दोस्तों, मैं आशा करता हूँ आप सब ठीक होंगे, सेफ होंगे। दोस्तों, आज हम इस वीडियो में George Orwell के कैसे Shooting An Elephant के ऊपर बात करेंगे। तो चलिए दोस्तों, वीडियो को स्टार्ट करते हैं। वीडियो को स्टार्ट करने से पहले दोस्तों प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए, उसका बेल आइकन को प्रेस कर और क्वेश्चन क्लिक कीजिए। Thank you so much दोस्तों, वीडियो को स्टार्ट करते हैं। Let's begin. दोस्तों, ये जो ऐसे है, इस ऐसे का सेटिंग रखा गया है बर्मा में। बर्मा में रखा गया है इसका सेटिंग, और उस टाइम पे, जिस टाइम पे बर्मा में कॉलोनियलिज्म था, ब्रिटिश रूल था। तो ये जो दोस्तों ऐसे है, ये ऐसे दिखाता है बर्मा पीपल के ऊपर इंग्लिश जो यूरोपियंस है उनका डिस्क्रिमिनेशन। तो होता क्या है दोस्तों, जो ऑथर है ऑरवेल, वो उस टाइम पे बर्मा में एक पुलिस ऑफिसर थे। यूरोपियन के लिए वो काम करते थे, पुलिस ऑफिसर थे। हालाँकि ऑरवेल को ये जॉब पसंद नहीं था, यूरोपियन के होकर काम करना उनको पसंद नहीं था, लेकिन ऑरवेल का जो पॉलिटिक, फाइनेंशियल कंडीशन था वो बहुत ही ख़राब था, वो बहुत ही पुअर थे। तो ना चाहते हुए भी उनको अपने पेट के लिए ये काम करना पड़ता था। तो ऑरवेल जो, अ, यूरोपियन लोगों के लिए पुलिस का काम करते करते हैं, इसके लिए बर्मा के जो लोग हैं वो उनको बहुत ही क्रिटिसाइज़ करते हैं, क्योंकि वो यूरोपियंस को सर्व कर रहे हैं। लेकिन ऑरवेल को भी ये जॉब पसंद नहीं था, हालाँकि उनको करना पड़ता था। एक दिन क्या होता है कि ऑरवेल को एक न्यूज़ मिलता है कि एक एलिफेंट भाग गया है और उनको उसको पकड़ना है। तो उनको ऑर्डर मिलता है कि उस एलिफेंट को पकड़ने के लिए और मारने के लिए। तो अकॉर्डिंग टू the order वो अपने गन लेकर जाते हैं एलिफेंट को ढूँढने के लिए और मारने के लिए। तो उनको ऑर्डर दिया जाता है कि एलिफेंट को किल करने के लिए, डायरेक्ट शूट करने के लिए, क्योंकि एलिफेंट ने ऑलरेडी बहुत लोगों को मार दिया है, बहुत ही डिस्ट्रक्शन कर दिया है उसने बर्मा के गांव में। तो उस टाइम पे क्या होता है कि जब ऑरवेल गन लेकर उस स्पॉट पे जाते हैं जहाँ पे उस एलिफेंट था, तो वहाँ पर बहुत सारे लोग इकट्ठा होते हैं, क्राउड बनता है। तो सडनली ऑरवेल उस एलिफेंट को देखते हैं, तो उनको फर्स्ट देखने के बाद एलिफेंट, उनको लगता है कि एलिफेंट बहुत ही शांत है। तो उसकी आंखों में जब वो देखते हैं तो एक शांत स्वभाव उनको देखने को मिलता है। लेकिन प्रेशर की वजह से, क्योंकि उनके ऊपर प्रेशर था उस एलिफेंट को मारने के लिए, तो उस प्रेशर की वजह से वो बाउंड थे और वो उस एलिफेंट के ऊपर तीन गोलियां छोड़ते हैं, शूट करते हैं, और जिसके लिए वो जो एलिफेंट है वो मर जाता है। जब वो उस एलिफेंट को मार देते हैं तब वो बहुत ही रिग्रेट फील करते हैं, बहुत ही ख़राब लगता है उनको। तब वो सोचते हैं कि किस रीज़न से उन्होंने इस एलिफेंट को मारा है। तो कहीं ना कहीं हम इस ऐसे में देख सकते हैं कि कॉलोनियलिज्म के, कॉलोनियलिज्म किस हद तक जा सकता है, जो ब्रिटिश रूल था वो किस हद तक गया था, उनके अंदर कोई ह्यूमैनिटी था नहीं, कुछ लव, पिटी, रेगरेट कुछ, कुछ था नहीं, जिसके लिए ऑरवेल को भी उस हा-, हाथी को मारना पड़ा था as a police officer, as a duty उनको ये करना पड़ा था। तो यहाँ पे दोस्तों इस ऐसे में बताया गया है इस तरह से कि किस तरह से जो ब्रिटिश रूल था वो कितना क्रूअल था, कितना, अ, डिस्ट्रक्टिव था, कितना ख़राब था। तो thank you so much दोस्तों, आज के लिए इतना ही। मैं आशा करता हूँ ऐसे का एनालिसिस आपको समझ में आया होगा। तो आज के लिए इतना ही दोस्तों, गुड बाय, चलिए स्वस्थ रहिए।